हेलो जनता, स्वागत है आप सभी का Commerce Adda247 के प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग बेटा डिस्कस करने वाले हैं types of relations के बारे में। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सब टॉपिक है of chapter relations and functions. इसी पर्टिकुलर टॉपिक से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे वो आपके इंटरनल एग्जाम हो चाहे वो Board exam हो। ये एक्चुअली एग्जामिनर का फेवरेट टॉपिक भी है इस चैप्टर का, आप ये बोल सकते हो, क्योंकि इस, इस टॉपिक से अच्छे क्वेश्चंस भी बनते हैं। इससे पहले वाले पार्ट में बेटा मैं आप लोगों को बेसिक्स सिखा चुका हूं, जो भी क्लास इलेवेंथ में हम लोग पढ़कर आए थे इस चैप्टर से रिलेटेड, जो भी रिकैप मेरे को आपको देना चाहिए था वो मैं आपको लास्ट सेशन में प्रोवाइड कर चुका हूं। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में इसके जस्ट ऊपर आपको वो लेक्चर दिख जाएगा, जरूर से देख लेना। तो चलो types of relations की कहानी चालू करते हैं और बात करते हैं एम्प्टी relation के बारे में। सबसे पहले तो आप सबको पता है कि यार relation को एब्स्ट्रैक्टली कैसे डिफाइन किया जाता है। Relation is a subset of A cross B, जहां पे ए क्रॉस बी क्या है बेटा, Cartesian product of set A and set B. अब बेटा देखो, आपको पता है कि यार ए क्रॉस बी में आपके बहुत सारे एलिमेंट्स होंगे। अब आप कुछ रिलेशनशिप डिफाइन करोगे, उसके हिसाब से आपके उस रिलेशनशिप को होल्ड करने वाले जो भी एलिमेंट्स है आप उसको relation के सेट में डाल दोगे। अब एम्प्टी relation बेटा आपको नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें कोई सा भी एलिमेंट फिट ही नहीं बैठेगा। तो अगर मैं मान लूं कि सेट ए और सेट बी में कुछ एलिमेंट्स को मैं क्या करता हूं, डिफाइन करता हूं कि मान लो कि यार ऐसा बोल देता हूं कि ये सेट ए है, ये सेट बी है, और सेट ए में मेरे कुछ एलिमेंट्स है, सेट बी में मेरे कुछ एलिमेंट्स है, और मैंने कोई relation यहां पे डिफाइन कर दिया, लेकिन एक्चुअली इस रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग मेरे को सेट ए और सेट बी में कोई ऐसे एलिमेंट्स मिल ही नहीं रहे हैं जो फिट बैठे। तो मतलब मेरा जो अब relation का सेट है ये क्या हो गया बेटा, फाई हो गया। क्या हो गया, फाई हो गया, मतलब खाली हो गया, और इसी को बोला जाता है एम्प्टी relation. अब आप इसकी डेफिनेशन पढ़ोगे तो आपको एक बारी में क्लियर हो जाएगा। Is said to be an empty relation if no element of A, set A is related to any element of set B according to the relation that is given to us. तो मतलब कोई सा भी एलिमेंट सेट ए और सेट बी में उसको होल्ड ही नहीं कर रहा है, तो वो क्या हो जाएगा, एम्प्टी relation हो जाएगा। इसके बाद आता है बेटा यूनिवर्सल relation. ये भी नाम से ही आपको कहानी समझ आ रही है। यूनिवर्सल relation मतलब कि भैया जी इसमें सबके सब आ जाएंगे, जैसे यूनिवर्सल ट्रुथ होता है। तो आप कोई ऐसा relation डिफाइन कर रहे हो जहां पे ए क्रॉस बी में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सबके सब जस्टिफाई कर जाए उस relation को, मतलब आपने कंप्लीट सेट उठा लिया। तो बेटा ये दोनों के दोनों क्या हैं, एक्सट्रीम relations हैं। क्या है, एक तरीके से आप सोचो तो एक्सट्रीम relation है। एक में आपका कोई सा भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा, मतलब फाई सेट है, और दूसरे में आपका पूरा का पूरा ए क्रॉस बी ही उठा के आप relation में डाल दे रहे हो, है ना। आपके ए क्रॉस बी और relation में कोई फर्क ही नहीं रह गया है, इसका मतलब ये है, ये क्या हो जाता है, यूनिवर्सल relation. अब आप डेफिनेशन पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा, if every element of A is related to every element of B. अब बेटा ये क्या बोले मैंने, ये एक्सट्रीम relations है, इनको अब आपको एम्प्टी सेट और यूनिवर्सल सेट, इनको बेटा एक दूसरा नाम भी दिया जाता है कॉम्बिनेशन में। यहां पे सेट नहीं लिखो, यहां पे लिख दो relation, ठीक है। इनको एक कॉम्बिनेशन में बेटा दूसरा नाम दिया जाता है क्या? Trivial relation. क्या बोला जाता है? Trivial relation. प्लीज इसको आराम से अपनी नोटबुक में बॉक्स बना के लिख लो, क्योंकि इससे आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है। ये मैं अंदाजा लगा रहा हूं कि आपका class 12 में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं Board exam में, उसमें ट्रिवियल relation के बारे में पूछा जा सकता है, क्योंकि बहुत से बच्चे इसको मिस कर देते हैं, बहुत से टीचर्स भी इसको मिस कर देते हैं। तो अगर मैं बात करूं बेटा टोटल नंबर ऑफ relations कितने होते हैं मेरे, टोटल नंबर ऑफ relations, ये मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया था, जितने मेरे टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स होंगे। तो total number of subsets A cross B के कितने होंगे? अगर मैं आपको बोल दूं कि ए क्रॉस बी में मेरे पास एन एलिमेंट्स है, कितने एलिमेंट्स है बेटा? एन एलिमेंट्स है, तो आपके टोटल नंबर ऑफ relations कितने हो जाएंगे? 2 की पावर एन। तो मेरे को बताओ आपके total number of non trivial relations क्या हो जाएंगे? 2 की पावर एन में से आप दो relation को माइनस कर दोगे, जो आपके एम्प्टी और यूनिवर्सल के अलावा होंगे वो नॉन ट्रिवियल relation हो जाएंगे। तो total number of non trivial relation कितने हो जाएंगे बेटा? नॉन ट्रिवियल 2 की पावर एन माइनस 2। प्लीज इस बात को ध्यान रखना, इसमें से किसी भी कॉन्सेप्ट पे, किसी भी कॉन्सेप्ट पे आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं बेटा। अब जो आपको इस स्लाइड पे दिख रहा है ना, यहीं से ही क्वेश्चन बनते हैं आपके Board exam में, तो आराम से समझना, 10 मिनट के अंदर आपको ये टॉपिक मैं पूरा का पूरा कवर करवा दूंगा, equivalence relation वाला। बहुत से बच्चों को अभी तक इसमें कंफ्यूजन होती होगी, क्वेश्चंस बनाने आपने सीख लिए होंगे क्योंकि एक ही पैटर्न पे क्वेश्चंस बनते हैं, लेकिन अभी तक शायद इसको इन डेप्थ तरीके से आप समझ नहीं पाए होगे। लेकिन no more after this class, क्योंकि आप लोगों के दिमाग में ऐसा इसको फिट कर दूंगा ना, आप देखो अभी। अब आपको पता है a relation R in a set A is called. सबसे पहले आते हैं बेटा रिफ्लेक्सिव पे। अभी डेफिनेशन छोड़ दो, ठीक है, डेफिनेशन छोड़ दो, अभी एकदम सादा भाषा में समझो, फिर आप डेफिनेशन पे आओगे ना तो आपको समझ आ जाएगा। अगर आपको डेफिनेशन से ही चीजें समझ आनी होती तो बेटा टीचर की जरूरत ही क्यों पड़ती। तो सबसे पहले है reflexive relation. कब आप किसी relation को reflexive relation बोलोगे बेटा? जब आपको ए कॉमा ए दिखे अपने relation के सेट में। दैट मींस आप किसी एलिमेंट को उससे ही रिलेट कर रहे हो, ठीक है। आपको ऐसा कुछ दिख रहा हो आपके relation के सेट में कि आपका पहला वाला एलिमेंट भी सेम है, दूसरा वाला एलिमेंट भी सेम है।
ठीक है, तो जब भी आपको ऐसा दिखे तो आप क्या बोलोगे कि आपका वो वाला रिलेशन क्या है बेटा, reflexive relation है। तो मतलब यहां पे खुद का नाता खुद से है। रिलेशन क्या है बेटा, रिश्ता, नाता। तो आपको जब ऐसी चीज सेटिस्फाई होते हुए दिखे कि यार खुद का नाता खुद से भी जस्टिफाई हो रहा है, ठीक है, खुद का नाता खुद से भी जस्टिफाई हो रहा है, तो देखो अगर मैं आपको बहुत बेसिक लैंग्वेज में लेमन टर्म्स में सिखाता हूं, लेमन लैंग्वेज का मतलब होता है नॉर्मल आम भाषा। अगर मैं बोलूं कि मेरा किसी भी इंसान बी से इंसानियत का नाता है या नहीं है, आप बोलोगे बिल्कुल है। क्या मेरा खुद से भी इंसानियत का नाता है? अगर मैं चाहता हूं बेटा कि हर किसी इंसान का इस दुनिया में भला हो, ठीक है, तो मैं ए हूं और दूसरा कोई भी इंसान बी है, तो मैं ये भी तो चाहूंगा ना कि मेरा भी भला हो। तो मतलब ए को ए के साथ भी सेम रिलेशनशिप होल्ड करने को देख रहा है, ठीक है, आपको दिख रहा है कि सेम एलिमेंट भी अपने साथ वही रिलेशनशिप होल्ड कर रहा है, तो मतलब खुद का खुद से रिश्ता भी आप लोगों को देखना है बन रहा है या नहीं बन रहा। अगर बनेगा तो आप उसको बोल दोगे कि वो reflexive relation है। कहानी क्लियर? अब आते हैं बेटा symmetric relation पे। जैसे ये वर्ड ही आपको बता रहा है सिमेट्रिसिटी, सिमेट्रिसिटी, तो आपको देखनी है सिमेट्रिसिटी एलिमेंट्स में। तो इसका मतलब क्या है कि बेटा अगर ए का नाता बी से आपको दिख रहा है, आपके रिलेशन में आपको ए का नाता बी से दिख रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा कि बी का नाता ए से भी दिखना चाहिए। मतलब ये चीज दिख रही है तो ये चीज दिखनी चाहिए। अगर ऐसा होगा तो आप बोलोगे कि वो symmetric relation है। क्या बोला मैंने? अगर मैं किसी के साथ हूं, मतलब मान लो, एक तरीके से, इस तरीके से मान लो कि जैसे मेरा रिलेशनशिप, जैसे मेरा एक भाई है, तो मेरे भाई का भी तो मैं भाई हूं ना। तो जब आपको ऐसा दिखे, मतलब ये चीज आप लोग गिवन की तरह लेते हो, एज्यूम करते हो कि ये चीज सही है, तो आपको दिखाना होता है कि ये चीज ट्रू है या नहीं है। अगर ये चीज ट्रू हो जाएगी तो आप उसको बोल दोगे कि वो आपका symmetric relation है। ठीक है, जैसे यहां पे खुद से नाता था, यहां पे एक दूसरा इंसान आ गया, मेरा नाता एक दूसरे इंसान से है, तो दूसरे का नाता भी मेरे से होना चाहिए, वन साइडेड प्यार नहीं चलेगा। ठीक है, मेरे को उससे मोहब्बत है तो उसे भी मुझसे मोहब्बत होनी चाहिए, तब आप बोलोगे कि वो symmetric relation है बच्चों। उसके बाद आते हैं ट्रांजिटिव पे। अब इसको समझने में बच्चे थोड़े से परेशान हो जाते हैं, लेकिन वरी नॉट, है ना। तो बेटा ट्रांजिटिव का मतलब क्या है कि अगर मैं प्यार, अब देखो यहां पे एक और कैरेक्टर आ गया, अब तीन पिक्चर, तीन लोग आ गए हैं स्टोरी में, ठीक है। अब बनाते हैं लव ट्रायंगल मस्सा। तो अगर आप ए हो और दूसरे वाला इंसान बी है, तो ए का अगर बी से कुछ नाता है और फिर सामने एक और इंसान, तीसरा इंसान खड़ा है सी, और बी का सी से नाता है, तो ए का सी से नाता भी दिखना चाहिए। क्या बोला मैंने? ट्रांजिटिव का मतलब क्या होता है कि अगर ए का नाता बी से है और बी का नाता सी से है, तो भैया जी इसका मतलब होना चाहिए कि ए का नाता भी सी से दिखे। तो अगर ये दिखे, ठीक है, जैसे हमने देखा सिमेट्रिक में ये दिखेगा तो मैं उसको सिमेट्रिक बोलूँगा। सिमिलरली अगर मेरे को ये दिखेगा तो मैं उसको क्या बोलूँगा? transitive relation बोलूँगा। तो अगर ये चीजें आपको गिवन हो, आप एज्यूम कर रहे हो, तो ये चीज ट्रू होनी चाहिए, तब आप उसको बोलोगे transitive relation है। अभी इस पे क्वेश्चन भी कराऊँगा, टेंशन मत लो, जैसे ही क्वेश्चन आएगा ना सारी चीजें दिमाग में अपने आप बैठने लग जाएगी। तो अब मेरे साथ फटाफट से दोहराओ, आप लोगों का reflexive relation क्या है? खुद का नाता खुद से चेक करना है सर। symmetric relation क्या है? अगर मेरा नाता किसी और से है तो किसी और का नाता भी मुझसे होना चाहिए। ट्रांजिटिव का मतलब क्या है? अगर मेरा नाता किसी और से है और किसी और का नाता किसी और से है तो मेरा नाता वो तीसरे वाले किसी और से भी होना चाहिए। ये होता है आपका रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव का डेफिनेशन मतलब। अब फटाफट से इसको आप थ्योरी की तरह एक बारी रीड आउट कर लो, सारी कहानी क्लियर हो जाएगी। और उसके बाद बेटा ऐसे relations जो at the same time reflexive भी हो, सिमेट्रिक भी हो, ट्रांजिटिव भी हो, उसको हम लोग बोलते हैं equivalence relation. और यहीं से ही आपके सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं Board exams में। अगर आप चाहो तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा के देख लेना इस चैप्टर के, आपको equivalence relation के बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएँगे। चलो बेटा अब चलते हैं थोड़ा सा आगे और आते हैं कुछ एग्जाम्पल्स पे। एग्जाम्पल्स के थ्रू हम लोग चीजों को अच्छे से समझ लेंगे। तो मैंने क्या बोला बेटा, एक relation आर डिफाइंड है ऑन द सेट Z और Z, that is set of all integers, where A is related to B if and only if 2a plus 3b is divisible by 5 for all AB belongs to Z. Examine if R is reflexive relation on Z. तो सबसे पहले तो अपने दिमाग में ना relation को देख लो। relation क्या लिखा हुआ है बेटा, 2a plus 3b divisible by is divisible by 5। तो रिफ्लेक्सिव का मतलब क्या, खुद का नाता खुद से। अब अगर इसने बोला है बेटा कि क्या है, आपको relation किस पे दिखाना है, on the set of integers. तो आप ना इस तरीके से इमेजिन करो इसको कि यहाँ पर भी इंटीजर्स हैं, यहाँ पर भी इंटीजर्स हैं। अब आप लोग क्या करते थे, यहाँ से एक एलिमेंट उठाते थे ए और बी, फिर ये रिलेशनशिप देखते थे जो सेटिस्फाई करेगा उस relation में। लेकिन रिफ्लेक्सिव के लिए क्या करना है, खुद का नाता खुद से देखना। मतलब अगर ए यहाँ पर है और ए यहाँ पर है तो ये चीज भी सेटिस्फाई करेगी या नहीं करेगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर बी की जगह भी ए डाल के देख लो। तो two A plus three A क्या हो जाएगा बेटा, फाइव ए, क्या आपका 5a 5 से डिविजिबल होता है? The answer is yes. तो मतलब ये कहानी मेरे को सेटिस्फाई होते हुए दिख रही है, hence yes this is a reflexive relation. Clear? Next example पे आ जाओ। A relation R is defined on the set Z, again set of all integers, by A related to B if and only if condition दोबारा सेम है, देखो 2a plus 3b is equal to 2a plus 3b is divisible by 5 for all AB belongs to integers. Examine if R is a symmetric relation or not. तो मतलब ऊपर के ही relation को हमको बताना है कि अब वो भैया जी क्या है, सिमेट्रिक है या नहीं। तो मैं एक काम करता हूं, थोड़ी सी चीजें रब कर देता हूं क्योंकि नीचे जगह नहीं है। तो यहां पर इस क्वेश्चन को आप लोगों को बना के दिखाता हूं, ठीक है, ध्यान से देखना, बहुत आराम से समझना। तो बेटा सिमेट्रिक की कहानी क्या थी कि भैया अगर ए का नाता बी से दिख रहा है आपको, ए कॉमा बी relation में दिख रहा है, तो B comma A should also be there, should also be there. तो चलो भाई ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग ये चीज क्या है बेटा, गिवन है। तो मतलब two A plus three B divide होता है, इज डिविजिबल बाय 5, ये चीज ट्रू है। क्या है? ट्रू है। और मेरे को किसको सही प्रूफ करना है जब जाके मैं उसको सिमेट्रिक बोल पाऊंगा, ए और बी को इंटरचेंज कर दो। जैसे ए कॉमा बी की जगह बी कॉमा ए भी आपको सही करना है, तो आपको two B plus three A को प्रूफ करना है कि ये अगर 5 से डिविजिबल मिल जाता है तो आप सिमेट्रिक बोल दोगे, अगर नहीं मिलता है तो फिर वो सिमेट्रिक नहीं होगा। बहुत सिंपल सी बात है। अभी मैं बता नहीं रहा हूं कि सिमेट्रिक है या नहीं है, सोचते हैं। तो बेटा आप देखो मेरे को two B plus three A पे आना है, तो आप खुद देखो यहां पे टू ए था, यहां पे थ्री ए हो गया, यहां पे थ्री बी था, यहां पे टू बी दो हो गया। तो आपको कहीं ना कहीं पे झलक आ रही है कि सर यहां पर मिलाऊंगा तो फाइव ए बन जाएगा, यहां पर भी मिलाऊंगा तो फाइव बी बन जाएगा। तो अब यहां पे थोड़ा सा आप लोगों को गेम खेलना पड़ेगा। तो बेटा आप टू बी को क्या लिख सकते हो बताओ, आप टू बी को क्या लिख सकते हो? अगर मैं बात करूं तो आप लिख सकते हो बेटा five B minus of three B, बोलो हाँ या ना। और आप थ्री ए को क्या लिख सकते हो बेटा, आप थ्री ए को क्या लिख सकते हो, five A minus of two A. क्यों किया है मैंने ऐसे, ताकि मेरे को ये टू ए और थ्री बी यहां पे मिल जाए। तो अब देखो बेटा फाइव बी और फाइव ए को कंबाइन कर दो तो आपको क्या मिलेगा, फाइव टाइम्स ऑफ, यहां पे दिख रहा है ना बच्चों, yes, five times of A plus B. और जब मैं माइनस कॉमन ले लूंगा इनमें से तो ये क्या बन जाएंगे बेटा, two A plus three B. अगर आप इसमें से देखो तो बेटा क्या ये वाली टर्म आपकी 5 से डिविजिबल है? आप बोलोगे यस सर है, बिल्कुल है।
क्या ये वाली टर्म भी फाइव से डिविजिबल है? यस, इस चीज को हम ट्रू मान के ही तो प्रूफ कर रहे हैं ना नीचे वाली चीज को, तो ये भी फाइव से डिविजिबल है। तो यहाँ पे दिख रही है आपको ये दोनों टर्म्स फाइव से डिविजिबल हैं, तो ऑब्वियस सी बात है two b plus three a जो कि यही है, ये भी फाइव से डिविजिबल आ रहा है। मतलब अगर ए कॉमा बी relation में था तो बी कॉमा ए भी relation में दिख रहा है मेरे को, हेंस ये symmetric relation है। समझ आ गई कहानी? चलो थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं बच्चों। अब आते हैं नए टॉपिक पे, या फिर एक काम करते हैं थोड़ा सा क्वेश्चन और करते हैं। हाँ, ट्रांजिटिव का भी एक एग्जांपल देख लेते हैं और एक बहुत अच्छा क्वेश्चन करवा देता हूं जिससे आप लोगों को सारी की सारी क्लैरिटी मिल जाएगी इसके बारे में। A relation P on the set N natural numbers is given by P A comma B belongs to N cross N, मतलब on the set of natural numbers A is a divisor of B. ठीक है, A is a divisor of B. Examine whether P is transitive or not, transitive relation on set N. तो अब बेटा देखो ट्रांजिटिव की कहानी क्या थी कि अगर सर A और B relation में है और B और C भी relation में है, तो मेरे को यहां से क्या प्रूफ करना होता है कि A और C भी relation में हो। ये चीज क्या है बेटा, ये दोनों की दोनों चीज हम लोग एज्यूम करेंगे कि गिवन है, सही है, assume as true, assume as true. तो आप मेरे को बताओ अगर ए और बी में relation क्या है कि A is a divisor of B, तो मतलब A is a divisor of B, ठीक है, ये भी सही है, और फिर B is a divisor of C। तो आप खुद से सोच लो यार, आप लोगों की एकदम बेसिक मैथ है, तो क्या ए सी का डिवाइजर नहीं होगा? It implies that A is also a divisor of C, divisor of C, hence A C belongs to R, hence proved that it is a it is a transitive relation. खत्म हो गई कहानी। चलो अब एक बार इस वाले एग्जाम्पल को देखते हैं। ये एग्जाम्पल क्या कहता है बेटा कि अगर आपके पास T be the set of all triangles, इस ब्रह्मांड में जितने भी त्रिभुज हैं, जितने भी ट्रायंगल्स हैं, अगर आप मान लो उनका एक सेट है, in a plane with R, a relation in T, एक relation दिया गया है T1 T2, मतलब दो ट्रायंगल्स को रिलेट किस तरीके से किया गया है, T1 is congruent to T2, मतलब आपको इस पूरे के पूरे ट्रायंगल्स के संसार में, ब्रह्मांड में दो ऐसे ट्रायंगल्स को निकालना है, सोचना है जो आपस में कॉन्ग्रुएंट हो। तो आप बोलोगे सर ये सेट अपने आप में ही बहुत बड़ा सेट है, आपको बहुत सारे ऐसे ट्रायंगल्स इमेजिन करने को मिल जाएंगे। तो अब आपको प्रूफ करना है that this relation is equivalence relation. Equivalence का मतलब क्या है कि पहले मैं रिफ्लेक्सिव प्रूव करूंगा, फिर मैं सिमेट्रिक प्रूव करूंगा, फिर मैं ट्रांजिटिव प्रूव करूंगा। तो चलो सबसे पहले आते हैं कि रिफ्लेक्सिव प्रूव करते हैं।
मेरे को एक बात बताओ, अगर कोई ट्रायंगल एक दूसरे ट्रायंगल से, देखो सबसे पहले मैंने क्या बोला, खुद से नाता देखो, नाता क्या है, कॉन्ग्रुएंसी का। तो क्या एक ट्रायंगल खुद के साथ कॉन्ग्रुएंट होता है? बिल्कुल होता है, right. A triangle is always congruent with itself. तो वहां पे आपको दिख जाएगा कि भैया जी reflexive relation होल्ड कर रहा है। symmetric relation की बात करूं बच्चों, अगर कोई एक ट्रायंगल दूसरे ट्रायंगल से कॉन्ग्रुएंट है तो क्या वो दूसरा ट्रायंगल पहले ट्रायंगल से कॉन्ग्रुएंट नहीं होगा? बिल्कुल होगा ना। That means if T1 is congruent to T2, that also means that T2 is congruent to T1. तो मतलब symmetric relation भी होल्ड कर रहा है। अब आते हैं बेटा ट्रांजिटिव पे। ट्रांजिटिव की कहानी क्या है, अगर T1 T2 से कॉन्ग्रुएंट है और T2 T3 के साथ कॉन्ग्रुएंट है तो क्या T1 और T3 भी कॉन्ग्रुएंट होंगे? बिल्कुल होंगे। तो ये भी ट्रू है। हेंस हमने प्रूव कर दिया कि ये एक equivalence relation है। क्वेश्चन हो गया खलास, ठीक है, क्वेश्चन हो गया खलास। चलो अब आप लोग जाके एनसीईआरटी में इसके बेसिस पे जितने भी क्वेश्चन है आप पक्का से सॉल्व करके देखना, आपसे सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अगर कोई नहीं आता है तो वो कमेंट बॉक्स में आप लोग पिन कर देना, डाल देना, मैं उसको अगले सेशन में लेकर आ जाऊंगा। अब आते हैं बेटा थोड़े से अच्छे लेवल के टॉपिक पे, जिसको आप लोगों को बहुत आराम से समझना पड़ेगा, क्योंकि ये टॉपिक आप लोगों को इलेबोरेटेड तरीके से नहीं पढ़ाया जाता है, मुझे पता है। जब मैं स्कूल में था तो मेरे को भी नहीं पढ़ाया गया था, क्योंकि सबसे पहले तो टीचर्स को यही लगता है कि यार इसको समझाने के लिए बच्चे सर खा जाएंगे, बच्चों को समझ नहीं आएगा, बार बार डाउट पूछेंगे, तो ये पढ़ाते ही नहीं है। तो आप बहुत सारे वन शॉट्स देख लेना relations and functions के, आपको ये टॉपिक स्किप हुआ हुआ ही दिखेगा ज्यादातर, लेकिन अपन आपको बढ़िया से समझा देंगे, पांच मिनट के अंदर इसको कवर कर दूंगा। इक्विवेलेंस क्लासेस, हमने अभी equivalence relation टर्म को यूज किया था, ऐसे relations जो कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव हों एट द सेम टाइम। तो अब ये इक्विवेलेंस क्लास क्या है, आपको डेफिनेशन अभी नहीं पढ़नी है, सबसे पहले आपको ना ये एग्जाम्पल को फिगर आउट करना है। ध्यान से देखना, इस एग्जाम्पल को फिगर आउट करना, मैंने इसके लिए स्लाइड दी है, यस। तो आपको क्या दिया हुआ है बेटा, एक relation है R A B such that two divides A minus B. चलो इसके बारे में सोचते हैं। एक relation है बेटा ए और बी के बीच में, जहां पे आपको दिया हुआ है ए डिवाइड्स बी लिखा था ना, क्या लिखा था, two divides A minus B, two divides A minus B. आप मेरे को एक सिंपल सी बात बताओ, two divides A minus B का मतलब क्या है कि ए माइनस बी आपका इवन नंबर है। बहुत सिंपल सी कहानी है ना, ए माइनस बी आपको इवन नंबर की तरह दिखना चाहिए। तो सबसे पहले ना इक्विवेलेंस क्लास से पहले, जैसे यहां पे लिखा हुआ है शो that the relation, तो हम लोग सबसे पहले इस relation को ना equivalence relation प्रूव करते हैं। Equivalence relation के लिए क्या कहानी है बेटा, सबसे पहले देखते हैं कि रिफ्लेक्सिव होगा या नहीं होगा। तो रिफ्लेक्सिव के लिए क्या देखते हैं कि सर खुद से खुद का वो नाता है या नहीं है। तो आप यहां पे बी की जगह क्या डाल दोगे, ए डाल दोगे। तो ए कॉमा ए क्या आप जब इसको रिलेशनशिप में डालोगे तो होल्ड होता हुआ दिखाई देगा? तो a माइनस ए क्या होता है बेटा? Zero. Zero is an even number और you can say zero gets divided by two, ठीक है, zero is divisible by two, zero is divisible by two, hence ये चीज सही है। तो मतलब reflexive relation तो ये प्रूफ हमने कर दिया। उसके बाद आते हैं बेटा symmetric relation पे, थोड़ा सा पेन चेंज करते रहते हैं, फील आती है, है ना। Symmetric relation, symmetric relation के लिए क्या करना है कि अगर ए का नाता बी से है तो मतलब हमने क्या एज्यूम किया है ट्रू कि A minus B is divisible by two, divisible by two. तो बेटा अगर मैं b कॉमा ए लेता हूं, दैट मींस अगर मैं b माइनस ए लेता हूं, तो बेटा अगर आप खुद देखो ना, आप सिर्फ साइन ही तो चेंज कर रहे हो, तो आपने ये चीज पढ़ी भी होगी, positive even integers, negative even integers. तो अगर a माइनस बी अज्यूम करो चार के बराबर था तो b माइनस ए माइनस चार के बराबर हो जाएगा, दोनों के दोनों टू से डिविजिबल हैं। That means b minus a is also divisible, also divisible by two. Hence ये relation आप लोगों को सिमेट्रिक भी दिख रहा है। चलो एक और पेन निकालते हैं बढ़िया सा, और अब इसको ट्रांजिटिव प्रूफ करते हैं। क्या प्रूफ करते हैं? ट्रांजिटिव प्रूफ करते हैं। तो ट्रांजिटिव की कहानी क्या थी बेटा कि अगर ए और बी में रिलेशनशिप है, मतलब आप लोग क्या बोल रहे हो, A minus B is divisible by, is divisible by two, और फिर आप बोल रहे हो कि बी और सी में भी relation है, मतलब B minus C is divisible by two. तो आपको अब प्रूफ क्या करना है बेटा कि ए और सी भी रिलेशनशिप में आ जाए, ठीक है। रिलेशनशिप का मतलब वो मत समझ लेना, ए और सी शुड ऑल्सो बी, ये हमको प्रूफ करना है। तो आप खुद देखो, सबसे पहले तो ए सी का रिलेशनशिप क्या रहेगा, किसको प्रूफ करना है, ए माइनस सी को हम लोगों को डिविजिबल बाय टू प्रूफ करना है। तो आप खुद देखो ए माइनस बी, इन दोनों की मदद लेनी पड़ेगी यहां तक पहुंचने के लिए, हमेशा ट्रांजिटिव में ये होगा। तो आप देखो यहां से ए माइनस सी बनेगा कैसे, जब आप इन दोनों को ऐड कर दोगे। तो आप मेरे को एक बात बताओ, जब आप दो इवन नंबर्स है ना ये, जब आप दो इवन नंबर्स को ऐड करते हो, जब आप दो इवन नंबर्स को ऐड करते हो A minus B plus B minus C, जब आप दो इवन नंबर्स को ऐड करते हो बेटा तो आपको इवन नंबर ही तो मिलता है, बोलो हाँ या ना। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो ए सी है दैट मींस ए सी के बीच में relation क्या है, ए माइनस सी, ये भी आप लोगों को डिविजिबल बाय टू दिख रहा है। कौन सा पेन यूज किया था, should be divisible by two.
ये भी आप लोग सही प्रूफ कर चुके हो, तो मतलब आपका रिलेशनशिप ट्रांजिटिव भी हो गया, तो रिफ्लेक्सिव भी प्रूव हो गया, सिमेट्रिक भी प्रूव हो गया, ट्रांजिटिव भी प्रूव हो गया, तो मतलब ये जो क्वेश्चन में रिलेशन दिया था ये आपका equivalence relation है। अब आती है कहानी कि सर आपने ये सब चीजें करी क्यों? तो आप ना बहुत आराम से समझना मेरी बात, ठीक है, आप ना बहुत आराम से समझना। अगर आपको किसी भी दो नंबर्स का डिफरेंस डिविजिबल बाय टू चाहिए, मतलब दो नंबर्स का डिफरेंस आपको एक इवन नंबर चाहिए, तो अगर मैं एक नंबर को फिक्स कर दूं, मान लो ए को मैं जीरो फिक्स कर दूं, तो बी आपका दो, चार, छह, आठ, दस ऐसे पॉजिटिव में भी हो सकता है, नेगेटिव में भी हो सकता है, क्योंकि positive even integers, negative even integers दोनों के दोनों दो से डिवाइड हो जाएंगे। तो अगर आप देखो तो आपको एक, अगर मैं सेट की बात करूं तो ऐसा कुछ सेट मिल रहा होगा कि जीरो सर प्लस माइनस टू के साथ भी जा रहा है, है ना, जीरो प्लस माइनस फोर के साथ भी जा रहा है, और फिर जीरो प्लस माइनस सिक्स के साथ भी जा रहा है, ठीक है, एंड सो ऑन। अब बेटा आपको पता है कि अगर मैं दो ऑड नंबर्स का डिफरेंस लेता हूं बेटा तो वो भी आपको इवन नंबर मिलेगा। और अगर मैं ए को इस बारी क्या फिक्स कर दूं, ध्यान से समझना, वन फिक्स कर दूं, क्या फिक्स कर दूं, वन फिक्स कर दूं, तो मेरे नंबर्स कैसे दिखेंगे बेटा, एलिमेंट्स कैसे दिखेंगे, वन जाएगा प्लस माइनस थ्री के साथ भी, वन जाएगा प्लस माइनस फाइव के साथ भी, एंड सो ऑन, ऐसे ऑड नंबर्स के साथ भी। तो बेटा आपको दिख रहा है यहां पे मैं इवन इंटीजर्स को आपस में रिलेट कर रहा हूं और यहां पे मैं एक तरीके से ऑड नंबर्स को आपस में रिलेट कर रहा हूं, जहां पे मैंने पहले वाले एलिमेंट को फिक्स कर दिया है। आप यहां पे पहले वाले एलिमेंट को दो भी ले सकते थे, चार भी ले सकते थे, आपकी मर्जी है बेटा, ठीक है, आपके पास खुली छूट है। लेकिन आपको समझाना क्या चाहता हूं कि यहां पर इवन इंटीजर्स खुद से ही रिलेट हो रहे हैं, मतलब ये एक ऐसा रिलेशन है, ये एक ऐसा रिलेशन है, ऐसा क्वेश्चन है आप लोगों को जहां पे आपको दिख रहा है कि जो ये सर वैल्यूज है ना, जो ये एलिमेंट्स है ना, जो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, ये एक सेट मेरे को दिख रहा है कि इवन इंटीजर्स आपस में रिलेट हो रहा है और एक दिख रहा है कि ऑड इंटीजर्स आपस में रिलेट हो रहा है। यहां पे कोई ऑड नहीं है, यहां पे कोई इवन नहीं है, यहां पे सारे इवन है, यहां पे सारे ऑड है। तो क्या ये दोनों के दोनों डिसजॉइंटेड सेट्स हैं? ये इवन नंबर का सेट है, ये ऑड नंबर का सेट है। और इसको बेटा आप लोग कैसे दिखाते हो, आप लोग इसको कैसे दिखाते हो, जो जीरो वाला है ना इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, और वन वाले को हम लोग कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं डब्बे में क्लोज करके। और ये और कुछ नहीं है, यही इक्विवेलेंस क्लासेस हैं। क्लास का मतलब क्या है, आप सेग्रीगेशन कर रहे हो। आप क्या कर सकते थे बेटा, पूरे के पूरे सेट को देखो, क्वेश्चन क्या है, आपको क्वेश्चन दिख रहा है कि यहां पे आप सेट जी इंटीजर्स को डाल सकते हो ए और बी की जगह। तो आपने देखा जो आपका रिलेशन था ना, उसमें आप लोगों की एक बारी इनपुट वैल्यूज में सिर्फ और सिर्फ इंटीजर्स ही दिख रहा है और एक बारी में सिर्फ और सिर्फ ऑड इंटीजर्स दिख रहे हैं। तो ये आपस में क्या है, आपस में क्या है, डिसजॉइंटेड है।
अब आप लोग जब डेफिनेशन पे आओगे ना तो आपको कहानी समझ आएगी। अब ध्यान से देखना क्या मैं समझाना चाह रहा हूं। एक आर्बिट्रेरी आपको equivalence relation दिया हो जो हमने पिछले वाले में प्रूफ किया, तो अगर आपको कोई equivalence relation दिया होता है R in an arbitrary set X, जैसे इसमें ये क्या सेट एक्स क्या है, सेट ऑफ इंटीजर्स। आर क्या करता है, डिवाइड करता है एक्स को म्यूचुअली डिसजॉइंटेड सबसेट्स में। जैसे अभी दिखाया ना मैंने, square bracket zero, square bracket one, ये क्या है, डिसजॉइंटेड सेट्स हैं। मतलब एक सेट ऑफ वैल्यूज जो सेटिस्फाई कर रही हैं वो कंप्लीटली इंटीजर्स हैं, एक set of value completely odd है। क्या हमेशा ऐसे क्वेश्चन में होगा? नहीं, लेकिन आपको ऐसी वैल्यूज दिखेंगी कि आपको ऐसे दो सेट्स दिखेंगे जिनका आपस में इंटरसेक्शन नहीं है, आपस में वो डिसजॉइंटेड का मतलब क्या होता है, intersection is not there, called partitions और सब डिवीजन ऑफ एक्स। तो आप क्या कर रहे हो, अपने जो इनपुट वैल्यूज हैं, जहां जैसे यहां पे सेट ऑफ इंटीजर्स हैं, आपने इसको ही ब्रेक कर दिया इनपुट वैल्यूज में, और फिर वो जो इनपुट वैल्यूज की क्लासेस बनी है वो आपस में डिसजॉइंटेड है। तो आपने देखा all elements of A I are related to each other, मतलब जो भी एक सेट है जैसे इवन का था वो आपस में ही रिलेटेड है, मतलब इवन इंटीजर्स ही चल रहे हैं आपस में, और ऑड वाले में ऑड इंटीजर्स ही चल रहे हैं। No element of A I is related to any element of A J. ये क्या है बेटा, ये क्या डिनोट करता है, इक्विवेलेंस क्लास। तो दो जो इक्विवेलेंट पार्टीशंस होंगे, क्लासेस होंगी, वो आपस में रिलेटेड नहीं होंगी, मतलब डिसजॉइंटेड होंगी। ए यू मतलब ए आई यूनियन ए जे। तो ऐसे बेटा जितने भी डिसजॉइंटेड सेट बनेंगे ना, जब आप उन सबको कंबाइन कर दोगे तो आपको यहां पे जो भी सेट दिया होगा वो मिल जाएगा। जैसे यहां पे सेट एक्स की बात हो रही है तो सेट एक्स मिल जाएगा। और आपके जो जितनी भी क्लासेस होंगी आपस में क्या होंगी, डिसजॉइंटेड होंगी, तो मतलब इसका इंटरसेक्शन क्या हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। और इन्हीं सबसेट्स को बोला जाता है इक्विवेलेंस क्लासेस। क्या बोला जाता है, इक्विवेलेंस क्लासेस। तो एक तरीके से ये और कुछ नहीं है, ये इनपुट्स हैं बेटा। जैसे आपने रिलेशनशिप, एक equivalence relation लिया और उसमें आप लोगों को जो भी सेट दिया हुआ था आपने उस सेट को क्या किया, डिवाइड कर दिया। डिवाइड किस तरीके से किया कि ये जो डिविजन्स हो रहे हैं सेट्स के, ये आपस में रिलेटेड नहीं है। आपस में रिलेटेड का मतलब कि डिसजॉइंटेड है, कि यहां पर आपको अलग टाइप के नंबर दिख रहे हैं, यहां पे आपको अलग टाइप के नंबर दिख रहे हैं। तो आप इसको भी क्या कर सकते हो, सेट्स की तरह डिवाइड कर रहे हो, कैटेगराइज कर रहे हो, और आपस में इनका क्या है, इंटरसेक्शन जीरो है। और इन सबसेट्स को अगर आप कंबाइन कर देते हो तो आपको होल सेट मिल जाएगा। अब आपको समझ आ गई होगी इक्विवेलेंस क्लास की कहानी। तो बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इसके बाद अब हम लोग अगले लेक्चर में फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। अब आप जाके इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बना सकते हो, मतलब types of relation से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं, सबसे पहले एनसीईआरटी को उठाना, हर एक क्वेश्चन को अच्छे से समझना, आप लोगों को हर एक क्वेश्चन समझ आ जाएगा। I hope आपको इस लेक्चर से, इस पर्टिकुलर सब टॉपिक में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। और आपको जो भी क्वेश्चन नहीं बनता है एनसीईआरटी का, आप लिख सकते हो पेज नंबर ए वाला क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में। मैं फॉर श्योर अगर कमेंट बॉक्स में पॉसिबल होगा तो वहीं पे रिवर्ट कर दूंगा, नहीं तो वो अगले सेशन में इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है। और अगर सेशन पसंद आया हो तो यार अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बने रहना। Bye bye guys, take care.